तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का। और आज हम लोग बात करने वाले हैं AEC Hindi, Ranchi University और नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी के सभी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना रखती हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए AEC Hindi जो है आपका, सबसे पहले जान लीजिए कितना मार्क्स का होगा और कितना नंबर लाना होगा पास करने के लिए। तो आपको जैसा कि मालूम ही होगा, और नहीं मालूम है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जैसे आपका पेपर है, ठीक है, बाईस छब्बीस से आप लोग सेशन है, बोलिएगा आपको कहाँ से मिल गया एग्जाम होने से पहले। <laughs> चलिए चलिए बाद में बताएंगे। तो AEC 3, ठीक है, और आपका AEC 3 जो है आपका कितना मार्क्स का होगा, पचास मार्क्स का होगा। टाइमिंग रहेगा डेढ़ घंटा, ठीक है। और साइंस और कॉमर्स का एक सीट में पेपर होगा और आर्ट्स वालों का एक सीट में पेपर होगा। हालांकि सिलेबस दोनों का सेम रहेगा, लेकिन सीटिंग अलग-अलग रहेगा, क्योंकि साइंस और कॉमर्स के बच्चों का एक साथ लिया जाएगा और आर्ट्स के बच्चों एक साथ, ठीक है, क्योंकि आर्ट्स में ज़्यादा कैंडिडेट रहते हैं। देख लेते हैं तो यहाँ पे किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, पहले ये देख लीजिए, उसके बाद question paper से आपको भिड़ाएंगे। तो पल्लवन का अर्थ, अच्छा सिलेबस, ये रहा आपका सिलेबस, ठीक है। सिलेबस में मात्र दो गो यूनिट पढ़ना है, ये आपका है, ठीक है। इसमें आपका हिंदी व्याकरण और रचना है और दूसरा आपका निबंध है, ठीक है। इस निबंध को लेकर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका है और इसको वीडियो के एंड स्क्रीन में भी लगा दूंगा, इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में, ठीक है। तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, वहाँ पे मैंने क्वेश्चन आंसर दोनों करवा दिए हैं, ठीक है। बाकी आज मैं आपको विशेष रूप से ये बताने वाला हूँ, ठीक है, और उस वीडियो को देख लीजिएगा, मैं यहाँ पे दे दूँगा लिंक। पहले देखिए क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे, तो ये सभी आपके जो है फाइव मार्क्स वाले और पंद्रह मार्क्स वाले हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है पल्लवन का अर्थ और विशेषताओं को लिखें। दूसरा है संक्षेपण किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट करें। तीसरा क्वेश्चन है पल्लवन और संक्षेपण में अंतर स्पष्ट करें, ठीक है। ये तीन में से पक्का एक क्वेश्चन आएगा, तीन में से कोई भी एक आए लेकिन आएगा, या तो ए आए, ये आए या फिर ए आए, ठीक है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे वर्ण को परिभाषित करें तथा उनके भेदों को लिखें, ठीक है। अगला है कारक की परिभाषा, उनके भेद तथा कारक चिन्हों को लिखना है, ठीक है। अगला है उपसर्ग और प्रत्यय में क्या अंतर है, उदाहरण सहित आपको बताना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है औपचारिक पत्र लेखन से आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषताओं को लिखें, ठीक है। यहाँ पे औपचारिक या फिर अनौपचारिक भी पूछ सकता है, औपचारिक के जगह पे बस और अनौपचारिक आ जाएगा। औपचारिक जिसमें फॉर्मेलिटीज़ निभाया जाता है, सेवा में श्रीमान, ठीक है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि मे आई कम इन सर, और वहीं पे दोस्त रहेगा क्या बे अंदर आ जाऊँ, <laughs> पूछिएगा, बोले क्या यार कैसा है, ठीक है, नहीं तो हम लोग डायरेक्ट बोलते हैं और उसमें सर को ऐसे नहीं ना बोलिएगा, तो रिस्पेक्ट जहाँ पे दिया जाता है उसको बोलते हैं औपचारिक, फॉर्मेलिटीज़, ठीक है। नमस्ते, और दोस्त रहेगा तो और क्या चल रहा है वे, यही ना बोलते हैं दोस्त लोग को। और वहाँ पे सर रहेगा तो बोलिएगा क्या चल रहा है बे, <laughs> उसके बाद आपको पता लगाएगा। तो हम लोग पूछते हैं कि कैसे हैं सर, गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो वो जो हम लोग निभाते हैं ना औपचारिकता, उसी को बोलते हैं औपचारिक, ठीक है, फॉर्मेलिटीज़। एक होता है जिसमें कोई फॉर्मेलिटीज़ नहीं निभाया जाता है, तो यहीं पे दो प्रकार के पत्र होते हैं। एक दोस्तों को लिखते हैं जिसमें कोई भी औपचारिकता नहीं होता है, कोई रूल रेगुलेशन नहीं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं अनौपचारिक पत्र। और एक होता है औपचारिक पत्र जिसमें हम लोग रूल रेगुलेशन का ध्यान रखते हैं, कहाँ पे महाशय लिखेंगे, कहाँ पे कॉमा देंगे, ठीक है। तो दोनों आपको पढ़ लेना है। अब देखिए यहाँ पे आपका इनमें से कोई एक आएगा, इन्हीं में से कोई एक आ जाएगा, ठीक है। क्या आएगा, निबंध लिखने, या तो पर्यावरण प्रदूषण पे आएगा, या फिर नैतिकता पे आएगा, या फिर विज्ञान वरदान और अभिशाप, या फिर साहित्य पे लेकर आएगा, या फिर राष्ट्रीय एकता, या गणतंत्र दिवस या स्वतंत्रता दिवस, इनमें से किसी एक टॉपिक पे आपको लिखने को आएगा, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ प्रीवियस ईयर question paper जो कि पूछा गया है। कहाँ पे पूछा गया है? पूछा गया है ये RANCI UNIVERCITY, नहीं नहीं, Ranchi university affiliated college Marwari college Ranchi का ये क्वेश्चन पेपर है, वहाँ पे हो चुका है semester 3 का एग्जाम, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ क्या है? अत्यंत खुश होना, 1 मार्क्स वाले 5 को आएंगे, ठीक है। दूसरा है यह मेरा पुस्तक है, वाक्य गलत है, इसको शुद्ध करना है, ठीक है। तो यह पुस्तक मेरी है हो जाएगा, मेरा नहीं होगा, क्या होगा? मेरी। अच्छा पुस्तक क्या है? स्त्रीलिंग, हाँ स्त्रीलिंग है, लेकिन वास्तव में देखा जाए तो इसका कोई लिंग थोड़ी है यार कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग बोलेंगे, मालूम नहीं कैसा जो वैज्ञानिक लोग हैं इन लोग, ये तो निर्जीव है एक, ठीक है। वास्तव में देखा जाए इसमें कहाँ लिंग है बताइए। <laughs> लेकिन हम लोग पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, हिंदी भाषा का व्याकरण ना अजीब है। नपुंसक लिंग को वहाँ पे जो निर्जीव है उसको भी वहाँ पे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग बता देता है। नेक्स्ट है आपका अंधों में कान राजा, ये लोकोक्ति का अर्थ क्या है? अंधों में कान राजा मतलब जहाँ पे सभी मूर्ख हो वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है उसको महत्व दिया जाता है। जैसे सब यहाँ पे भेड़िया गोट धसान है, सब टेंथ पास और ट्वेल्थ पास है, ठीक है। वहीं अगर कोई ग्रेजुएट एक वो आदमी रहेगा जो ग्रेजुएट है तो उसको सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाएगा, ठीक है। जहाँ पे देखिए सब बेरोजगार है, ठीक है, या फिर सब प्राइवेट जॉब कर रहा है, फलना ढिमका कर रहा है, कम कम कमा रहा है, यहीं पे कोई एक व्यक्ति है जो पचास हज़ार रुपया कमा रहा है और बाकी सब यहाँ पे दस पंद्रह हज़ार रुपया है, तो सबसे ज़्यादा जो वैल्यू मिलेगा ना इसका मिलेगा। इसी को बोलते हैं कि अंधों में कान राजा, यानी कि सब मूर्खों के बीच में जो थोड़ा ज़्यादा समझदार और पढ़ा लिखा होता है, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा बुद्धिमान होता है, उसको ज़्यादा महत्व देना।
नेक्स्ट है नायिका। नायिका मतलब क्या होता है? हीरोइन। अच्छा, और हीरो कहाँ गया? <laughs> चलिए हीरो गया है नौकरी ढूंढने, काम की तलाश में <laughs> ना, और पागल हो रहा है बेचारा। चलिए तो नायिका चाहिए है घूमने दूसरे के साथ। संगम में क्या उपसर्ग है? अच्छा इसको नहीं बताया ना, नायक नायिका वाला। नायिका में क्या प्रत्यय है? प्रत्यय जिसके अंत में जोड़कर उसका अर्थ में बदल दिया जाए। तो देखिए नायिका जो है ना दो को सबसे मिलकर बना है, नाई जोड़ इका, ठीक है, नाई जोड़ इका, और सॉरी ना जोड़ इका है, हाँ। तो देखिए इसमें जो है इका जो है ना आपका प्रत्यय आ जाएगा, ठीक है, ना जोड़ इका बराबर हो जाएगा ना ई का, ठीक है, ना जोड़ इका, इका आपका प्रत्यय निकल जाएगा। एक मिनट यार, यहाँ पे नाई होगा, नाई जोड़ इका, ठीक है, बराबर हो जाएगा नायिका। तो इका इसका निकल गया प्रत्यय। यहीं पे पूछ लेता जैसे कि आ, कोई दे देता कलाकार, ये मेरा फेवरेट है, इसमें पूछेगा कि प्रत्यय क्या है, तो कला जोड़ कार, कार को निकाल दीजिएगा तो ये आपका प्रत्यय हो जाएगा। यहीं पे पूछ ले कि उपसर्ग क्या है, तो कला उपसर्ग हो जाएगा, ठीक है। पहले वाला जो शब्द होता है ये आपका प्रत्यय, और अंतिम में अगर पूछा जाए तो पर, सॉरी पहले वाला उपसर्ग और अंतिम वाला प्रत्यय, ठीक है। अगला है आपका संगम में क्या उपसर्ग है, तो संगम जहाँ पे दो कुछ मिलते हो, जैसे दो नदियाँ मिलती हो तो संगम बोलते हैं, कोई भी चीज़ दो मिलते हैं आपस में एक तो उसको संगम बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सम जोड़ गम, ये हो जाएगा संगम, ठीक है। तो यहाँ पे उपसर्ग क्या है हमारा, ये वाला है सम, और सम अगर निकाल दिया जाए तो क्या बचेगा, केवल गम, उफ सैडनेस, दुख, पीड़ा, ठीक है, गम। तो ये हो गया आपके क्वेश्चन फाइव मार्क्स वाले, बाकी पंद्रह मार्क्स वाले आपके तीन गो आएंगे, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है संक्षेपण क्या है, संक्षेपण के नियम एवं उसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालें। कारक किसे कहते हैं, कारक के भेदों को लिखें। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का अधिकरण में पर संबोधन अरे रे बस यही खत्म कारक, ठीक है। तो कारक यही है, पढ़ लेना है आपको। अनौपचारिक पत्र लेखन से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे अनौपचारिक पूछा गया, मैंने आपको औपचारिक दिया है, ठीक है। तो दोनों को प्रैक्टिस कर लेना है, प्रीवियस ईयर भी और आपको ये वाला भी। उपसर्ग से आप क्या समझते हैं, या हो सकता है आपको पूछ ले प्रत्यय से आप क्या समझते हैं। अब देखिए पर्यावरण असंतुलन विषय पर एक सा, सार गर्भित निबंध लिखे। यहाँ पे आपको कुछ भी आ सकता है, पर्यावरण हो गया, विज्ञान हो गया, जो टॉपिक दिए हैं इन्हीं में से कोई एक आएगा। इतना आप पढ़ लीजिए, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, पक्का पक्का यार, ठीक है। तो चलिए, फ्री में मिल गया आप लोगों को question paper, सब कुछ तो फ्री में मिल गया ना। दिमाग तो मेरा ख़राब होता है यार, कभी कभी लगता है ना कि हटाओ गोली मारो यार यूट्यूब फ्यूट्यूब, अपना काम धार करो, मस्त रहो लाइफ में। फिर सोचते हैं कि नहीं यार पढ़ा देते हैं, काहे ले मैक्सिमम बच्चे गांव से हैं तो उन लोग को दिक्कत हो जाएगा अगर नहीं पढ़ाएंगे तो फिर, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, अगले वीडियो में। क्या बताऊं, टेंशन बहुत ज़्यादा रहने लगता है एक एज के बाद ना, अगर आपको काम नहीं मिलने लगता है ना, मतलब काम था यार, मैं अपने गवर्नमेंट सर्विस के चक्कर में ना काम छोड़ दिया, अब काम भी हाथ से गया है और यूट्यूब से आते हैं पैसा, लेकिन उतना नहीं आता है जितना से, मतलब समझ रहे हैं ना, ठीक है। मोर देन टेन के फिफ्टीन के से नीचे रहता है ना तो दिक्कत होता है। इसलिए सोच रहा हूँ काम वाम अच्छे से करूँगा, अगर टाइम मिलेगा तो आप लोग को क्लास लूँगा, नहीं तो यूट्यूब को साइड में करूँगा, क्योंकि एजुकेशनल जो वीडियो बनाते हैं आ, उसमें अर्निंग लगभग ना के बराबर होता है, ठीक है। मतलब कमाई धमाई इसमें चौपट है। पढ़ाई लिखाई का अगर आप वीडियो बनाते हैं, कोर्स बेचते हैं तब तो बहुत कमाई है, लेकिन कोर्स अगर आप नहीं बेचते हैं तो कमाई बहुत कम है, ठीक है। और झारखंड गवर्नमेंट का इतना बूता नहीं कि हम लोग को गवर्नमेंट जॉब दे सके, वैकेंसी नहीं निकाल पाता है साला, ठीक है, तो देगा कहाँ से। तो एक चीज़ मैं सजेशन देना चाहूँगा, देखिए मैं भी एक टॉपर हूँ, डिस्ट्रिक्ट टॉपर हूँ ट्वेल्थ में, यूनिवर्सिटी में कॉलेज टॉपर हूँ, ठीक है। तो बताना चाहूँगा यार, आप लोग गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में मत भागिएगा, नहीं तो कितना भी पढ़े लिखे हो आप बहुत टॉपर हो मान के चलते हैं, ठीक है, हमसे ज़्यादा हूँ आप, स्टेट टॉपर हूँ। मैंने यूपीएससी का भी एग्ज़ाम एक बार बैठा है, ठीक है, बहुत सारा एग्ज़ाम भी निकाला है, एयरफोर्स का एग्ज़ाम निकाला है और इंडियन ऑयल में भी निकाला है, मार्केटिंग ऑफिसर में वेटिंग लिस्ट में आ गया था, ठीक है। और उसके बाद क्या बताएं, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, ठीक है। तो जो भी हो, आप लोग गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में मत पड़िएगा, कोई भी जॉब हो पकड़ लीजिए, काम के साथ पढ़ाई कीजिए। मेरा सॉल्यूशन मानिए, अगर आपका घर में पैसे की प्रॉब्लम है मेरी तरह, ठीक है, जैसे कि मैं काम करके पढ़ाई किया हूँ अपना पूरा ग्रेजुएशन और पीजी, ठीक है। तो जब आपका एज अभी कम होगा, जब बाईस तेईस चौबीस होने लगेगा ना, तब आपको देखिएगा दिक्कत होने लगेगा और उस टाइम पे काम नहीं मिलेगा, ठीक है, तब आपको टेंशन अपर लेवल तक जाएगा। इसलिए जो भी काम मिले लाइफ में करना शुरू कर दीजिए। ये मत रहिएगा कि मैं घमंड में अरे आईएएस बनूंगा, घंटा कुछ बन पाओगे, ठीक है। अगर आप इस घमंड में रहिएगा तो काम के साथ पढ़ाई कीजिए, तब आप माइंड से अच्छे से आगे बढ़ पाइएगा, ठीक है। मैं आपको दोस्त की तरह समझा रहा हूँ, ये नहीं कि टीचर बन के आपको दे रहा हूँ लेक्चर।
काम के साथ पढ़ाई करो अगर लाइफ में कुछ करना है तो, ठीक है। अगर केवल पढ़ाई करके बोलिएगा नहीं मैं गवर्नमेंट सर्विस ले लूँगा तो सक्सेस रेट मात्र दो को के मिलेगा। अगर एक सौ आदमी गवर्नमेंट के चक्कर में भागेगा ना तो मात्र दो ही को, को मिल पाएगा, अंठानवे को खाली हाथ निराश घूम जाएगा, चाहे कितना भी पढ़ ले, ठीक है। This is reality. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye. और हाँ, इसका PDF आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ओके। और जितना भी है क्वेश्चन आपका सबका मैं डाल दूंगा धीरे धीरे जैसे ही टाइम मिलेगा। और ज़्यादा अगर अगर बकाइएगा तो मैं छोड़ छाड़ दूंगा यार। <laughs> मेरा भी माइंड बहुत ख़राब होता है, मजाक नहीं बोल रहा हूँ। एक आदमी कितना सब्जेक्ट को कवर करना पड़ता है आप सोच देखिए, ठीक है। तो बाय, टेक केयर।